इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Leeds United versus Manchester United के बीच। मैच का वेन्यू होगा लीड्स। रात में 7:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बात करें प्रीमियर लीग में इस सीजन मैन यूनाइटेड ने अभी तक ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस किया है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं किया, इससे वो अच्छा कर सकते थे बट बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं किया है। फिलहाल ये फोर्थ पोजीशन में एक तरीके से अभी इनका जो टाइटल रेस है ना वो तो ख़त्म हो चुकी है, बट अभी भी इनके पास चांस है टॉप फोर में फिनिश करने का, जिससे कि ये नेक्स्ट सीजन यूसीएल के लिए क्वालिफाई कर सके। तो अब इनका मेरे अकॉर्डिंग मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि टॉप फोर में कैसे ना कैसे फिनिश किया जाए एंड ऑफ द सीजन तक। फिलहाल 25 में अपने 12 मैचेस इन्होंने जीते हैं, 7 ड्रॉज हैं, 6 लॉसेस हैं, अच्छे 40 गोल मारे हैं बट थोड़े ज़्यादा 32 गोल भी कंसीड कर दिए हैं और 43 इनके पॉइंट है। लीड्स यूनाइटेड एक प्रॉपर बॉटम टेबल में या मिड टेबल में आप कह लीजिए फिफ्टीन पोजीशन में, और वैसे इनके पास अभी मतलब खतरे में है ये, क्योंकि अगर इनके आसपास की टीम न्यू कासल, वॉटफोर्ड ये सब के परफॉर्मेंसेज में सुधार हो रहा है, अगर ये अपने परफॉर्मेंसेज सुधारते हैं तो मे बी रिलीगेशन फाइट में भी आ सकती है लीड्स यूनाइटेड। इस वजह से भी इनके लिए मैच इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि अब जितने भी मैचेस होंगे अगर पॉइंट्स ड्रॉप करेंगे तो यहाँ पे रिलीगेशन जोन में जा सकते हैं। फिलहाल तेईस में इन्होंने अपने पाँच मैचेस जीते हैं, आठ ड्रॉज हैं, दस लॉसेज हैं, सत्ताईस गोल मारे हैं बट बहुत ज़्यादा फोर्टी सिक्स गोल इन्होंने कंसीड कर दिए हैं और ट्वेंटी थ्री इनके पॉइंट है। यानी कि अटैकिंग वाइज ये टीम ठीक ठाक है बट डिफेंसिव वाइज इस टीम ने बहुत स्ट्रगल किया है, काफ़ी ज़्यादा गोल्स इन्होंने कंसीड कर दिए हैं। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे बिल्कुल अच्छी नहीं चल रही है लीड्स यूनाइटेड की। लास्ट तीन में उनकी दो लॉसेज हैं, एक ड्रॉ है, वन नील न्यू कासल से आ रहे हैं, थ्री नील पिछला ही मैच एवर्टन से आ रहे हैं, बीच में एक थ्री थ्री का उन्होंने ड्रॉ खेला है एस्टन विला से। तो तीनों ही मैचेस में उन्होंने गोल्स कंसीड किए हैं। बात करें मैन यूनाइटेड के लास्ट तीन मैचेस की तो वन वन ड्रॉ है इनका बर्नली से, वन वन ड्रॉ है साउथ हैम्पटन से और पिछले मैच में इनकी टू नील की विक्ट्री है ब्राइटन से। तो जो ये इनका ड्रॉज है ना, ये चीज़ इनकी थोड़ी प्रॉब्लम इस सीजन देखने को मिली है। जब से रैनिक आए हैं, न्यू मैनेजर आए हैं राल्फ रैंगनिक, तब से क्या हुआ है, ड्रॉज इन्होंने बहुत खेल लिए और ड्रॉज विक्ट्रीज में भी कन्वर्ट हो सकते थे बट वो नहीं हो पाए। वैसे ओले के अंडर में तो बिल्कुल अच्छा नहीं किया था, रैंगनिक के अंडर में सुधार जरूर देखने को मिला है। तो थोड़ी जो रिसेंट फॉर्म है वो मैं इनकी अच्छी कहूँगा as compare to Leeds United. इस सीजन इन दोनों क्लब्स के बीच ऑलरेडी एक मैच हुआ जिसमें मैन यूनाइटेड ने इनको फाइव वन से थ्रैश कर दिया था। ब्रूनो फर्नांडिस ने उस मैच में हैट्रिक स्कोर की थी। इस मैच में ऑन पेपर देखा जाए मैन यूनाइटेड फेवरेट होगी, वैसे फॉर्म भी इनकी अच्छी है बट लीड्स अपने घर में खेल रही है और वो इतना ईजी नहीं होगा उनको, मतलब मैन यूनाइटेड को उनको हरा पाना, वो भी टो टू टो फाइट यहाँ पे देंगे। तो फिलहाल के लिए स्मॉल लीग में तो मैं मैन यूनाइटेड को ही फेवर करके अपनी टीम बनाऊंगा, लेकिन दोस्तों लीड्स अपने घर में उलटफेर करने में पूरी तरह से कैपेबल है। स्क्वाड में इनके भी अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, तो जो आप ग्रैंड लीग टीम खेलेंगे तो उसमें कुछ कॉम्बिनेशन श्योरली लीड्स यूनाइटेड और कुछ ड्रॉज वाले कॉम्बिनेशन ले जाना, क्योंकि यहाँ पे फेवरेट तो स्मॉल लीग में मैन यूनाइटेड को करेंगे बट जीएल में लीड्स फेवर की भी हमें टीम ले जानी चाहिए, यहाँ पे उलटफेर के भी चांसेस हैं। तो फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहाँ से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले मैन यूनाइटेड की बात करते हैं, तो ये फेवरेट होंगे। मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करने वाला हूँ स्मॉल लीग में, यानी कि सेवन, और अपोनेंट के पिक करूंगा सिर्फ फोर प्लेयर। तो मैन यूनाइटेड के लिए कवानी, हीटन, ग्रीनवुड और मैतिज बाहर हैं। इनकी इलेवन देखते हैं। डेविड डेगिया होंगे इनके गोलकीपर, चार इनके डिफेंडर है Diogo Dalot, Raphael Varane, Harry Maguire और लूक शॉ। फिलहाल अगर मुझे किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं यूनाइटेड को ही करूंगा। दूसरा मेरे अकॉर्डिंग ये पोजीशन भी डोमिनेट कर सकते हैं, तो अभी के लिए मैं इनके ही मैक्सिमम डिफेंडर पिक करने वाला हूँ। फिलहाल इनके दोनों फुल बैक्स में शोली पिक करूंगा। डालो हो गए, सौ हो गए, दोनों डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं और दोनों के पास अच्छा असिस्ट पोटेंशियल है, तो ये दोनों मेरी टॉप टू चॉइस हैं। अगर मेरे को तीन डिफेंडर पिक करने हुए तो फिर यहाँ पे एक बहुत बड़ा टफ कॉल लेना होगा, वरान और मैगवायर में किसी एक को ड्रॉप करे। वैसे जनरली अगर हम चारों पिक करते हैं वो भी अच्छी स्ट्रेटेजी रहेगी, लेकिन यूनाइटेड के अटैक में ना कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको मे बी हम ड्रॉप ना कर पाए, तो एक एक्स्ट्रा अटैकर वहाँ पे हम अफोर्ड कर सकते हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम यहीं पे है कि वरान मैगवायर में किसे ड्रॉप किया जाए, क्योंकि ये दोनों ही एड्रेस में अच्छे हैं, कभी भी हेडेड गोल मार सकते हैं। डिफेंसिव वाइज दोनों ठीक ठाक से हैं, पासेस भी करेंगे, तो यहाँ पे पूरा फिफ्टी फिफ्टी कॉल आ जाता है। मैं अभी के लिए अपना थर्ड प्लेयर मैगवायर के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि इनको रिसेंटली थोड़ी criticism झेलने को मिली है, तो मे भी हो सकता है उसका ये जवाब दे एक रैंडम गोल मार के हेडेड वगैरह से। बट आप यहाँ पे वरान को भी पिक कर सकते हैं, या आपको लग रहा है कोई एक फुल बैक फ्लॉप जाएगा, मान लीजिए शॉ या डालो में, तो आप उस केस में वरान मैगवायर दोनों को भी पिक कर सकते हैं। तो ये वाला कॉल आप अपने अकॉर्डिंग ले लेना। फिलहाल मैं शॉ डालो और मैगवायर के साथ जा रहा हूँ, मे बी आप शॉ डालो वरान ऐसा कर सकते हैं, या वरान मैगवायर डालो या शॉ मैगवायर वरान ऐसा पिक कर सकते हैं। अब पहले फॉरवर्ड से बताता हूँ, क्रिस्टियानो रोनाल्डो और ब्रूनो फर्नांडिस ये दोनों हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में रहने चाहिए। दो बेस्ट प्लेयर है इस साइड के। रोनाल्डो के बारे में बताने की जरूरत नहीं है, नौ गोल तीन assist, top goal scorer on penalties. Bruno Fernandes आठ गोल पाँच असिस्ट, इनके सेकंड बेस्ट अटैकिंग प्लेयर कह लीजिए आप रोनाल्डो के बाद। और ब्रूनो ने तो लास्ट टाइम इसी लीड्स के अगेंस्ट हैट्रिक भी स्कोर की थी, तो ये दोनों एक top captain vice captaincy option रहेंगे। Safe Ronaldo captain Bruno vice captain रहेगा, बट आप Bruno Fernandes captain Ronaldo vice captain भी कर सकते हैं। तो ये दोनों मस्ट पिक हो गए। तीसरा मस्ट पिक प्लेयर मैं कहूँगा वो होगा पॉल पॉगबा। पॉगबा कभी कभी मतलब मोस्टली मैचेस में तो अच्छा ही खेलते हैं, कभी भी उनका ना ऑफ डे भी जा रहा होगा, आप देखना एक एक्स फैक्टर है उनके अंदर, आते हैं ऑफ डे जा रहा होगा एकदम से एक रैंडम गोल मार देंगे, लॉन्ग रेंज शूट करेंगे, गोल हो जाएगा, हेडेड में गोल आ जाएगा। डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं, चांसेस वगैरह भी बहुत क्रिएट करते हैं, और इस सीजन तो इन्होंने एक गोल के साथ आठ असिस्ट भी कर दिए हैं। पिछले मैच में स्टार्ट नहीं मिला था, एज अ सब्सिट्यूट आए और असिस्ट इन्होंने दिया था। तो अभी के लिए मैं पॉगबा को भी यहाँ पे रिकमेंड करूंगा। अब जो हमारा फोर्थ प्लेयर है ना, वहाँ पे थोड़ा टफ कॉल हमें लेना है, इधर सेंचो, इधर रैशफोर्ड या इधर स्कॉट मैकटोमिने, इन तीन में किसी एक को मेरे अकॉर्डिंग पिक करना चाहिए। अगर आपको एक सेफ रिलायबल ऑप्शन चाहिए, अगर मान लीजिए इन तीनों का गोल असिस्ट नहीं आता सेंचो, रैशफोर्ड, मैकटोमिने का, तो सबसे ज़्यादा पॉइंट हाई चांसेस है मैकटोमिने देंगे, क्योंकि ये विदाउट गोल असिस्ट बहुत पॉइंट देते हैं। एक तो डिफेंसिव मिडफील्ड में खेल रहे हैं, वहाँ से पासेस और टैकलिंग इंटरसेप्शन करते हैं और बीच बीच में कभी कभी लॉन्ग रेंज शूट भी लेते हैं, जिससे शॉट्स ऑन टारगेट के एक दो पॉइंट, मतलब एक दो शॉट्स ऑन टारगेट, एक दो चांस क्रिएट भी कर ही देते हैं। बट इन तीनों में अटैकिंग वाइज सबसे अच्छा सेंचो खेल रहा है, बहुत अच्छी फॉर्म में, दो गोल मार चुका है, ऑल्दो और ज़्यादा गोल आने चाहिए थे, थोड़ा अनलकी भी रहा है, बट गेम प्ले बहुत अच्छा है, ट्रिकरीज एंड टर्न्स अच्छी है, पेनल्टी वगैरह भी विन करते हैं, तो मे बी सेंचो भी एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। रैशफोर्ड थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म है, लेकिन रैशफोर्ड को भी अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, फिनिशिंग बहुत अच्छी खेलता है, हाई हाफ चांसेस भी कन्वर्ट कर सकता है, बट अभी के लिए मैं सेंचो के साथ ही जा रहा हूँ क्योंकि मेरे को इसका गेम प्ले ज़्यादा पसंद है, रिसेंट फॉर्म इसकी ज़्यादा बेटर है। बट मे बी आप इसके प्लेस में मैकटोमिने या रैशफोर्ड को अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। हाँ, रैशफोर्ड का ये होगा ना, अगर थोड़ा ऑफ डे जाता है तो ये बंदा सब्सिट्यूट हो सकता है, जबकि जनरली मैंने देखा सेंचो और मैकटोमिने को फुल 90 मिनट मिलते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम. तो ये मैनचेस्टर यूनाइटेड की प्रोबेबल 11 थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। मस्ट पिक प्लेयर मैंने बता दिए थे, रोनाल्डो हो गए, कवानी हो गए, शॉ, मैगवायर, डालो, ये सब, बाकी सेंचो हो गए, वरान हो गए, आप ऐसा चूज़ कर सकते हैं, मैकटोमिने को पिक कर सकते हैं। फिलहाल ये इनके सीजन के प्रीमियर लीग के स्टैट हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं लीड्स यूनाइटेड की। तो काल्विन फिलिप, कूपर, डालस और बेमफोर्ड बाहर हैं, इनकी इलेवन देखते हैं। मेलियर इनके गोलकीपर होंगे, आई थिंक अभी के लिए मैं इनके साथ जा रहा हूँ, बट आप डेगिया के साथ भी जा सकते हैं क्योंकि वो भी इक्वली बहुत सेव्स करते हैं इस सीजन। इस सीजन तो उनका बहुत अच्छा जा रहा है, बट यहाँ पे अभी के लिए मैं मेलियर के साथ जा रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर हैं, एलिंग, लॉरेंटे, स्ट्रिक और जूनियर फिरपो। फिलहाल अगर आपको लग रहा है यूनाइटेड इनको थ्रैश करेगी, एक भी डिफेंडर पिक मत करना, और वैसे भी आप एक भी मत पिक करना, ये भी चलेगा क्योंकि इनके डिफेंडर्स ने इस सीजन उतना अच्छा नहीं किया, बहुत गोल्स लीक किए हैं, फैंटेसी वाइज भी कुछ ज़्यादा खास नहीं किया। मे भी आप चाहे तो मिडफील्डर या अटैकर पे फोकस कर सकते हैं, बट अगर आपको एक चूज़ करना है, हो सकता है मैं एक चूज़ करूँ क्योंकि अटैकर्स का क्रेडिट, कुछ कुछ अटैकर्स का क्रेडिट बहुत ज़्यादा है, तो मे बी डिफेंडर को एज अ क्रेडिट सेवर भी आप पिक कर सकते हैं। उस केस में मेरी नंबर वन चॉइस एलिंग रहेंगे, अटैकिंग वाइज भी अच्छा है बंदा और डिफेंसिव वर्क भी करता है। बाकी फिर वो फॉर्मर बार्सिलोना प्लेयर है, कुछ ज़्यादा खास किया नहीं। लॉरेंटे हेडर में अच्छे हैं, स्ट्रोइक हेडर में अच्छे हैं, ये चीज़ है, बट अभी के लिए मेरी चॉइस रहेंगे एलिंग। डिफेंसिव मिडफील्ड में कॉक खेलेंगे, कुछ नहीं किया, इग्नोर कर रहा हूँ अभी के लिए। फोर्शा ठीक ठाक प्लेयर है, डिसेंट पंद्रह बीस पॉइंट आपको दे सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, मे भी आप इनके साथ जा सकते हैं। और एक दो इन्होंने असिस्ट भी किए थे अभी रिसेंटली, तो फोर्शा एक डिसेंट ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। मस्ट पिक प्लेयर रहेंगे रफीनिया, जो इस टीम का बेस्ट प्लेयर है, ब्राजीलियन इंटरनेशनल, आठ गोल दो असिस्ट और ऑन पेनल्टीज भी होगा। तो रफीनिया मैं श्योरली पिक करूंगा अगर आप एक ड्रॉ के लिए या कोई रिस्क टेकर है, एक लीड्स यूनाइटेड विक्ट्री के लिए जा रहा है, श्योरली आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। बहुत बहुत क्वालिटी प्लेयर है, आपको ये नेक्स्ट सीजन में भी किसी बड़े क्लब में भी दिखाई दे सकता है। तो रेफिनिया मस्ट पिक है। रोड्रिगो मोरेनो एक टाइम में बहुत टॉप क्वालिटी अटैकर हुआ करता था, स्पेनिश नेशनल टीम में भी खेलता था, बट अब यहाँ लीड्स यूनाइटेड में उतना अच्छा नहीं कर पा रहे, लेकिन स्टिल ये कभी कभी रैंडम गोल मार जाते हैं, बट कंसिस्टेंट नहीं है, तो अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ। जैक हैरिसन एक और अच्छा प्लेयर है, अभी दो तीन मैचेस पहले एक मैच में इन्होंने हैट्रिक भी स्कोर की थी, ऑल्दो बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है, स्टिल गोल असिस्ट कर सकते हैं, चार गोल एक असिस्ट है, ठीक ठाक डिफेंसिव वर्क भी ये बंदा कर लेता है, तो मैं अभी के लिए हैरिसन को भी रिकमेंड कर रहा हूँ अलॉन्ग साइड रफीनिया। अब ये जो डैन जेम्स है ना, ये आप जानते होंगे फॉर्मर मैनचेस्टर यूनाइटेड प्लेयर है, बट इस सीजन ये लीड्स में थोड़ा इनकंसिस्टेंट रहा है, मतलब एक दो मैचेस अच्छे गए, फिर दो तीन मैचेस फ्लॉप रहे, फिर अच्छा मैच गया, फिर फ्लॉप रहा है, कंसिस्टेंट बिल्कुल नहीं है। लेकिन अभी के लिए क्या है ना, ये अपने ओल्ड क्लब के अगेंस्ट खेल रहा है, तो कभी कभी प्लेयर एक्स्ट्रा मोटिवेटेड होता है अपने प्रीवियस क्लब के अगेंस्ट खेलने में, तो मे भी आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। चार गोल एक असिस्ट इन्होंने भी इस सीजन किया है, बट थोड़ा कंसिस्टेंट नहीं है, अगर मे बी गोल असिस्ट नहीं आता उतने पॉइंट नहीं देगा, लेकिन वही वाली बात है, प्रीवियस क्लब के अगेंस्ट खेल रहा है, एक्स्ट्रा मोटिवेटेड होगा, गोल्स मार भी सकता है। बट अभी मैं इनको एडजस्ट नहीं कर पाया क्योंकि इनका क्रेडिट 9.5 था, बट अगर आपके पास क्रेडिट प्रॉब्लम नहीं हो रही है तो मे भी आप डैन जेम्स के साथ जा सकते हैं। तो ये लीड्स यूनाइटेड की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। फिलहाल ये इनके इस सीजन के स्टेट हैं प्रीमियर लीग के। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक two one Man United victory के साथ जा रहा हूँ। दूसरी मेरी एक वन वन ड्रॉ है, लीड्स अपने घर में फाइट देके ड्रॉ करा सकती है, बट मैं फेवरेट यहाँ पे मैन यूनाइटेड को ही कहूँगा। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने मेलियर लीड्स के लिए, तीन डिफेंडर डालो हैं, शॉ और मैगवायर लिया, आप इनके प्लेस में वरान ले सकते हैं मैन यूनाइटेड के। अभी के लिए उनका मैंने एक डिफेंडर एलिंग लिया है क्योंकि फॉरवर्ड में बहुत हाई क्रेडिट प्रॉब्लम हो रही थी, 8.5 में एलिंग मुझे अच्छे ऑप्शन लगे। फिलहाल मैंने रोनाल्डो को कैप्टन किया है, ब्रूनो मेरे वाइस कैप्टन है, आप इसका रिवर्स कर सकते हैं पॉल पॉगबा, और मैंने पिक किया है फोर्थ प्लेयर जेडन सेंचो। इस वाले प्लेस में आप अपने अकॉर्डिंग कॉल लेना, इधर मैकटोमिने, इधर आप ये जो फोर्थ अटैकर है मार्कस रैशफोर्ड, या आप डिफेंस में राफेल वरान पिक कर सकते हैं। अगर आप डिफेंस में वरान पिक कर लेते हैं सेंचो के प्लेस में, या मैकटोमिने पिक कर लेते हैं मिडफील्ड में, तो आप ये एलिंग वाले प्लेस में डैन जेम्स को भी पिक कर सकते हैं फॉरवर्ड सेक्शन में। बाकी मैंने रफीनिया और जैक हैरिसन पिक किए हैं। अब अगर आप एक ड्रॉ के लिए जा रहे हैं ना, तो आप Ronaldo captain, Raphinha vice captain या Bruno Fernandes captain, Raphinha vice captain या may be Harrison vice captain, ऐसा कॉम्बिनेशन भी ले जा सकते हैं। हाँ।